Hello friend, welcome to stock research centre. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं AMBUJA CEMENT के स्टॉक के बारे में। जो Q4 की अर्निंग है वो यहाँ पे कंपनी की तरफ से रिलीज कर दी गई है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं जो Q4 की अर्निंग आई है वो यहाँ पे कैसी आई है, और साथ ही साथ यहाँ पे टेक्निकल चार्ट पैटर्न भी हम यहाँ पे कवर करेंगे। टेक्निकल चार्ट पैटर्न में यहाँ पे किस डायरेक्शन में मूवमेंट आने की संभावना है वो सारी चीजें यहाँ पे इस वीडियो में आपके साथ देखेंगे। जो टोटल इनकम है वो यहाँ पे आया है 9,127 करोड़। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे आया था 8,322 करोड़ के आसपास। लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में यहाँ पे 8250 करोड़ के आसपास आया था। तो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे यहाँ पे इनकम बढ़ा है और वाई ऑन वाई बेसिस पे भी यहाँ पे इनकम बढ़ा है। इसके बाद यहाँ पे खर्चे की बात कर लेते हैं। यहाँ पे खर्चा कितना हुआ है, जो टोटल एक्सपेंसेस हुए हैं वो यहाँ पे कितने हुए हैं। तो खर्चे यहाँ पे देख सकते हो 7741 करोड़ हुआ है। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे अड़सठ सौ चौरासी करोड़ हुआ था और लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में यहाँ पे इकहत्तर सौ अठारह करोड़ के आसपास खर्चे देखने को मिले थे। तो खर्चे भी यहाँ पे क्यू ऑन क्यू बेसिस पे और वाई ऑन वाई बेसिस पे बढ़ गए हैं, तो वो चीज भी यहाँ पे क्लियर कट नजर आ रही है। अब इसके बाद हम बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स और profit after tax. Before tax यहाँ पे जो प्रॉफिट कंपनी ने पोस्ट किया है वो यहाँ पे 1601 करोड़ है। अब ये देख सकते हो जो एक्सेप्शनल आइटम है उसमें यहाँ पे कंपनी ने क्या किया है, माइनस 211 करोड़। तो जो हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स यहाँ पे बिफोर प्रोविजन आया था वो यहाँ पे आया था कितना, तेरह सौ छियासी करोड़। तो ये ऐड होने के बाद ये जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे बढ़ गया है, जबकि यहाँ पे जो प्रॉफिट है सेम चीजें यहाँ पे लास्ट ईयर हुई थी 147 करोड़, तो प्रॉफिट कम हो गया था। तो यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स ज्यादा दिखाया गया है। लास्ट क्वार्टर में यहाँ पे 1448 करोड़ था और लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में 988 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था। और आफ्टर टैक्स की अगर हम बात करें, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर आप देखोगे तो 1525 करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ है। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे दस सौ नवासी करोड़ हुआ था और लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में सात सौ तिरसठ करोड़। तो profit after Q on Q basis पे भी बढ़ गया है but Y on Y basis पे भी बढ़ गया है। एक चीज बस यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा, जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो अगर आप देखोगे तो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे घट गया है। अगर एक्सेप्शनल आइटम ना होता, एक्सेप्शनल इनकम ना होता, तो वो यहाँ पे प्रॉफिट जो है ये जो बढ़ के दिखाया गया है वो यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। और करंट टैक्स भी यहाँ पे देख सकते हो माइनस में दिया गया है, तो उस चीज का भी यहाँ पे बेनिफिट वो मिल रहा है। आपको नंबर कैसे लगे कमेंट करके बता सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर किया करो यहाँ पे, क्योंकि हम आपके लिए यहाँ पे बहुत अच्छा यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म क्रिएट कर रहे हैं जहाँ पे हर Q4 के जो नंबर हैं वो आपको यहाँ पे हर स्टॉक के देखने को मिल जाएंगे। मिलते हैं हम नेक्स्ट।